हेलो गाइज, यदि आप भी इस तरह का अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। देखें कुछ इस प्रकार के थंबनेल हमने बना रखे हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि इस तरह का थंबनेल आपको पाँच मिनट में चुटकियों में कैसे आप बना सकेंगे। तो चलिए हम एक चलते हैं ऐप पर आपको लेकर चलते हैं, फिर वहीं पर जो है ये प्रोसेस कंप्लीट करके ऐसा थंबनेल आपको बनाकर दिखाते हैं। यहाँ पर जो है डाटा के भी इसमें ज़रूरत नहीं है। और सबसे पहले ये हम आ गए हैं पिक्सार्ट के जो है होम स्क्रीन पर। अब यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से एडिट फ़ोटो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बैकग्राउंड हमें चूज करना है जिस कलर का चाहिए। जैसे मैंने ब्लैक चूज किया है। अब ब्लैक का जो है मैं साइज़ जो है यूट्यूब के साइज़ का ओपन करूँगा। यहाँ पर जैसे ये साइज़ है यहाँ पर दिया गया है यूट्यूब, तो मैंने यूट्यूब के साइज़ का जो है सिलेक्ट कर लिया। तो अब मेरा जो ये बैकग्राउंड है ब्लैक यूट्यूब के साइज़ का हो गया। और मैं इसमें थोड़ा सा इनर बॉर्डर यूज़ करता हूँ। जैसे यहाँ पर बॉर्डर मैं यूज़ करूँगा, यहाँ से आप कोई भी बॉर्डर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने वाइट ही सिलेक्ट किया है और मैं यहाँ पर आउटसाइड नहीं बल्कि इनसाइड को सिलेक्ट करूँगा और इसको जो है मैं एकदम से ज़ीरो कर दूँगा और यह मैं जो है इतना ही रेशियो में सिलेक्ट करता हूँ। जैसे मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया तो मेरा बैकग्राउंड कुछ इस प्रकार से ब्लैक देखने को मिल गया। और मुझे ये भी ब्लैक है तो इसमें मुझे ये भी देखने को मिल रहा है कि मेरी स्क्रीन इतनी ही है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से कुछ जो है टर्म लिखने के लिए भी बैकग्राउंड चूज करने के लिए मैं कुछ कलर के बैकग्राउंड और ले लेता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर एक जो है ब्लू बैकग्राउंड लिया और दूसरा जो है एक रेड बैकग्राउंड ले लेता हूँ। यहाँ से मैंने रेड बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया। अब दोनों ये बैकग्राउंडों को मैं यहाँ पर ले आऊँगा। जैसे यहाँ पर आ गए तो मैं इसको क्रॉप करके जो है सिलेक्ट कर लूँगा, इस तरह सिलेक्ट कर लूँगा। जैसे मैंने इस तरह सिलेक्ट किया तो ये जो है लिखने के लिए हो गया। ओके, जैसे ये यहाँ पर मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया और मैं इसको भी इसी तरह से क्रॉप करके कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट करता हूँ। जैसे इसको भी मैंने इस प्रकार से सिलेक्ट कर लिया तो ये मेरा बैकग्राउंड कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा है। ओके, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ न्यू, यहाँ पर मैं लिखता हूँ ग्रो न्यू, ओके। या जैसे मैंने यहाँ पर इससे लिखा तो मैं इसको इसमें फॉन्ट भी किसी भी प्रकार का यूज कर सकता हूँ। देखिए आप लोग थंबनेल में एक चीज़ तो मोस्ट इम्पोर्टेंट होती है कि आप कलर मैचिंग कर पाते हैं कि नहीं। मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे बैकग्राउंड पे कैसे आपको कलर जो है यूज़ करना है और कैसे जो है फॉन्ट भी आपको यूज करना है। इसे फॉन्ट बोलते हैं दोस्त। तो इसे मैं हम यूज़ करेंगे, किस प्रकार का आपको फॉन्ट यूज़ करना है आज ये भी हम इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जैसे यहाँ पर आप ये फॉन्ट मैंने यहाँ पर यूज़ किया, अब इसमें हम बोलेंगे ग्रो न्यू यूट्यूब चैनल, यहाँ पर हम लिखेंगे YouTube channel, okay, YouTube channel. जैसे ही मैंने यहाँ पर इसको सिलेक्ट किया तो यहाँ पर अब मैं दूसरा फॉन्ट यूज़ करने वाला हूँ। दूसरा फॉन्ट देखिए ये भी नहीं, जो भी यहाँ पर आपको फॉन्ट अच्छा लगे वो उसे आप चूज कर सकते हैं। फ़िलहाल जो है कि मैं इसे ही चूज कर लेता हूँ, ओके। जैसे ये फॉन्ट को मैंने चूज कर लिया तो अब इसके बाद मुझे जो चूज करना है और एक चीज़ चूज करना है। जैसे मैं यहाँ पर चूज करता हूँ फास्टर जो है growing I C T R, okay. जैसे ये मैंने यहाँ पर चूज किया, ऐसा मैंने लिखा। लिखने के बाद यहाँ पर इसका फॉन्ट मैं कुछ इस प्रकार से चूज करूँगा। जैसे मैंने इस प्रकार से चूज कर लिया तो अब मैं एक फ़ोटो और लूँगा जो कि आई सी टी आर जो इम्प्रेशन क्लिक थ्रू रेट है वो जो है काफ़ी उसमें हाई है, तो मैं वो फ़ोटो का यहाँ पर कुछ जो है कट डालने वाला हूँ। तो देखिए दोस्त यहाँ पर आप कट कैसे डाल सकते हैं। जैसे ये फ़ोटो मैंने चूज किया और फिर उसके बाद अपने मोबाइल फ़ोन से इसको क्रॉप करूँगा। क्रॉप करने के बाद जो है दोस्त इसे मैं सिलेक्ट करूँगा और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर फ्री क्रॉप है, मैं यहाँ पर फ्री क्रॉप करूँगा और यहाँ पर ब्रश पर क्लिक करूँगा। जैसे ब्रश पर क्लिक करूँगा इसको हाईलाइट कर दूँगा तो इतना जो है कट के मेरे पास आ जाएगा। जैसे ये आ गया तो ये जो है काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और इस प्रकार जो है अगर जो आप लगाएंगे तो काफ़ी जो है आपके थंबनेल पर अट्रैक्टिव साबित होगा। और यहाँ से मैं जो है कुछ इमेज एक तीर वाला ज़रूर सिलेक्ट करता हूँ जो कि यहाँ पर मैंने डाउनलोड करके पहले से रख लिया है। जहाँ यहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पर जाऊँगा तो डाउनलोड के ऑप्शन पर जाते ही नीचे देखने को मिल जाएगा, मैंने डाउनलोड कर रखा है एक तीर, ओके।
जैसे ये यहाँ पर इसे मैं सिलेक्ट करता हूँ, जैसे मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ तो इसका जो है बैकग्राउंड मुझे हटाना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि यहाँ पर पर्सन पर क्लिक करूँगा तो जैसे ही ये पर्सन पर क्लिक होगा तो ये देखिए ये इस प्रकार से हट गया। तो मैं इसको इस प्रकार से मूव करके कुछ ऐसे इससे लगा देता हूँ। ओके, तो ये थोड़ा देखने में अच्छा लगा। जैसे अगर जो मैं देखता हूँ अब एक पर्सन को मुझे चूज करना है, जैसे आप देख रहे हैं कि मैं इसे जो है चूज करता हूँ और यहाँ पर जैसे ही इसे चूज करने के बाद यहाँ पर फ्री क्रॉप पे जाऊँगा और यहाँ पर पर्सन पर क्लिक करूँगा। जैसे ही पर्सन पर क्लिक करूँगा तो ये पर्सन जो है ऐसे कुछ इस प्रकार से बैकग्राउंड हटकर मेरे सामने आ जाएगा और जैसे ही बैकग्राउंड सामने आ जाएगा मैं कुछ इस प्रकार से इसे लगा दूंगा। तो देखिए ये बन गया ना कितना अट्रैक्टिव थंबनेल। कुछ इस प्रकार से आपको थंबनेल में अपने इम्प्रूवमेंट करना है। अगर जो कुछ भी अभी आपको समझ में ना आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और यहाँ से आपको डाउनलोड भी कर लेना है। ओके, डाउनलोड नहीं हो रहा है ये तो इसे आप स्क्रीनशॉट भी ऐसे करके लगा सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा आपके सामने अट्रैक्टिव होगा। देखिए कुछ इसमें जो होते हैं कुछ ऐसे चीज़ इसमें आपको देखने को मिलेगी जो कि आप पेमेंट किए हैं तभी उसका यूज कर सकते हैं, लेकिन उसका यूज करते हैं तो थंबनेल डाउनलोड नहीं होगा, बल्कि स्क्रीनशॉट लेकर आप यूज कर सकते हैं। तो बिल्कुल फ्री में है, इतना अट्रैक्टिव थंबनेल है। मैं भी इसी प्रकार से बनाता हूँ, तो आपको भी इसी प्रकार से बनाना है। और नेक्स्ट वीडियो में हम और इम्प्रूवमेंट करने के बारे में आपको बताएंगे कि और क्या-क्या चीज़ में आप इम्प्रूवमेंट करें कि आपको आपका चैनल ग्रोविंग हो। फिलहाल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.